इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि आप लोग अपने मोबाइल से मॉपअप काउंसलिंग कैसे कर सकते हैं। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग bihar polytechnic के स्टूडेंट हैं और 2023 में अपना एंट्रेंस एग्जाम दिए थे, लेकिन रैंक कार्ड अधिक आ जाने के बाद ना ही इनका फर्स्ट राउंड में एडमिशन हुआ और ना ही सेकंड राउंड में, और कुछ स्टूडेंट का काउंसलिंग छूट गया था और कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनका तो एडमिशन हो गया है लेकिन उनको polytechnic कॉलेज या ब्रांच पसंद नहीं है। तो इस वीडियो में आप लोगों के द्वारा जितने भी क्वेश्चन किए गए हैं सबका आंसर भी देने वाले हैं। इसके साथ साथ आप सभी को भी बताने वाले हैं कि bihar polytechnic mop up counselling में कितना रैंक पर कौन सा ब्रांच मिलेगा और कौन सा कॉलेज अलॉट होगा। इसके बाद ये भी बताने वाले हैं कि कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो अगर आप लोग भी bihar polytechnic के स्टूडेंट हैं और अभी तक आपका एडमिशन नहीं हुआ है या हो गया है तो कॉलेज चेंज करवाना है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपके जितने भी डाउट हो वो सभी के सभी क्लियर हो जाए। और इस वीडियो को आप लोग अपने ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि जो आपका दोस्त हो उसका भी जो डाउट है फाइनली क्लियर हो जाए। तो च-, तो चलिए सबसे पहले आप सभी को बता दें कि bihar polytechnic का जो मॉपअप काउंसलिंग है इसमें कौन-कौन से लोग भाग ले सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी को पूछा गया था। तो देखिए अगर आपके पास रैंक कार्ड है, देखिए अगर आपके पास रैंक कार्ड है तो आप लोग इस मॉपअप काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं, चाहे आप पहले से काउंसलिंग किए हो या नहीं किए हो, चाहे आपका एडमिशन हो भी गया हो उसके बाद भी आप लोग इस काउंसलिंग में यानी bihar polytechnic के मॉपअप काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। आखिर कैसे होगा, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, चलिए आप सभी को आगे बता देते हैं। इसके बाद आप सभी को भी बता दें कि वैसे स्टूडेंट जिनका भी एडमिशन बिहार के सरकारी कॉलेज में हो चुका है तो आप लोग भी मॉपअप का जो काउंसलिंग है इसमें भाग ले सकते हैं और भाग लेकर के अपना polytechnic कॉलेज या ब्रांच को चेंज करवा सकते हैं। तो जिनका भी क्वेश्चन था कि सर हमारा तो एडमिशन हो गया है लेकिन ब्रांच पसंद नहीं है, सर हमारा तो एडमिशन हो गया है लेकिन कॉलेज पसंद नहीं है, तो कैसे चेंज होगा, तो आपके लिए लास्ट मौका है। आप लोग इस काउंसलिंग में भाग लेकर के अपना ब्रांच या जो कॉलेज है उसको चेंज बिल्कुल करवा सकते हैं। अब रहा बात कि आखिर कौन से polytechnic कॉलेज और कौन से ब्रांच कितना रैंक पर अलॉट होगा, तो देखिए मॉपअप काउंसलिंग में रैंक इसका मतलब कुछ नहीं होता है। आप लोग जितना पहले काउंसलिंग करते हैं उतना ही अच्छा आपको सरकारी कॉलेज अलॉट होता है, ठीक है। तो मॉपअप काउंसलिंग में रैंक का उतना ज़्यादा डिपेंड नहीं करता है। तो चलिए आप सभी को बता दें जो आप लोग का काउंसलिंग है आखिर कैसे होगा, इसके लिए क्या-क्या करना होगा, काउंसलिंग का अंतिम तिथि क्या है, काउंसलिंग का रिजल्ट कब आएगा, काउंसलिंग के लिए क्या पटना भी जाना होगा, आखिर कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे और कौन से polytechnic कॉलेज में टोटली सीटों की संख्या आखिर। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे और आप सभी के अपने youtube channel diploma classes पर नहीं है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे।
कितना है।
जितने भी लोग थे सभी लोग आपको बोले थे कि मॉपअप काउंसलिंग नहीं होगा, एक इकलौता हम ही थे जो आप सभी को बताए थे कि मॉपअप काउंसलिंग होगा और बिल्कुल मॉपअप काउंसलिंग हो भी रहा है। तो अगर आप लोग अभी तक diploma classes को सब्सक्राइब नहीं किए तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको आगे भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिले।
और एक मिलता रहे।
बात आप सभी को और भी बता दें, जो भी लोग bihar polytechnic mop up counselling WhatsApp group में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप सभी को इसके लिए इंस्टाग्राम पर मैसेज करना होगा और इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। जैसे आप लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज करेंगे तो वहाँ पे आप सभी को ये जो bihar polytechnic mop up counselling का व्हाट्सअप ग्रुप है आपको वहाँ पे इसका लिंक शेयर करेंगे और आप लोग वहाँ पर क्लिक मतलब करके bihar polytechnic mop up counselling के व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड हो जाएंगे। यहीं पे आप सभी को बताने वाले हैं कि मॉपअप काउंसलिंग में आखिर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो जिनको भी bihar polytechnic mop up counselling WhatsApp group में ज्वाइन होना होगा तो आप लोग बिल्कुल इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिएगा, आपके पास वहां पर इस लिंक, अ, ये जो व्हाट्सअप ग्रुप है इसका लिंक शेयर कर देंगे, आप लोग वहां पर क्लिक करके यहां पे ज्वाइन हो जाइएगा। ऑलरेडी यहां पे बहुत सारे स्टूडेंट ज्वाइन हो चुके हैं, तो अगर आपको भी ज्वाइन होगा तो आप लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर कीजिए।
अब कीजिएगा।
चलिए फाइनली आप सभी को बता दें bihar polytechnic mop up counselling के लिए टोटली सीटों की संख्या आखिर कितनी है और आखिर कहां से आप लोग मॉपअप काउंसलिंग कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में ये जो क्रोम ब्राउजर है इसको ओपन कर लेना होगा। फिर इसके सर्च बार में सर्च करना होगा B C E C E। तो आप लोग देख सकते हैं हम यहाँ पर सर्च कर दिए हैं। अब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करके आप सभी को अपने मोबाइल को या लैपटॉप को डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेना होगा। जैसे आप लोग ओपन कीजिएगा तब आपके मो-, मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा B C E C government of Bihar, ठीक है। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा उसके बाद आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से शो होगा। देखिए यहाँ पर लिखिएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स, ठीक है, उसके नीचे भी कुछ मतलब लिखेगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि टोटली सीटों की संख्या आखिर कितना है bihar polytechnic mop up counselling के लिए। तो इसके लिए आप सभी को यहाँ पर क्लिक कर देना होगा, ये जो थर्ड ऑप्शन है इसके ऊपर। तो चलिए हम भी यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा गया है D C E C 2023 statement of vacant seats after second round online counselling, यानी सेकेंड राउंड में एडमिशन होने के बाद आखिर टोटली सीटों की संख्या आखिर कितना बच गया है, तो उतना ही सीटों पर आप सभी के लिए मॉपअप काउंसलिंग होगा। तो आप लोग देख सकते हैं पटना में टोटली सीटों की संख्या कितना है, जितने भी बिहार के सरकारी polytechnic कॉलेज है सभी में आखिर कौन से ब्रांच में कितना सीट खाली है आप लोग नीचे देख पा रहे होंगे। आप लोग जो नीचे देख पा रहे हैं ये सभी प्राइवेट कॉलेज, तो हमको प्राइवेट कॉलेज से कोई मतलब नहीं है। हम आप सभी को बताने वाले हैं सिर्फ सरकारी कॉलेज में टोटली सीटों की संख्या आखिर कितना है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं टोटली चार हज़ार सीट वैकेंट है। टोटली चार हज़ार सीट वैकेंट है bihar polytechnic mop up counselling के लिए। तो जो भी लोग अगर इसमें भाग ले ले, ले लेते हैं तो आपको बिल्कुल सरकारी polytechnic में एडमिशन हो जाएगा। अब चलिए आप सभी को बता दें मतलब आप लोग का जो मॉपअप काउंसलिंग है कैसे होगा, इसका प्रोसेस आखिर क्या क्या है। आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपके जितने भी डाउट हो वो सभी के सभी क्लियर हो।
अब आप जाए।
लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते होंगे यहाँ पे क्या क्या लिखा गया है। यहाँ पे बताया गया है कि सीट मैट्रिक्स अपलोडिंग तीस आठ दो हज़ार तेईस यानी तीस अगस्त को ही सीट मैट्रिक्स पब्लिश कर दिया गया था। उसके बाद जो आप लोगों का चॉइस फिलिंग है एवं जो आप लोग का विलिंगनेस है, जिसका रजिस्ट्रेशन हो गया होगा उसको सिर्फ विलिंगनेस करना होगा और जिसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ होगा तो उसको रजिस्ट्रेशन भी करना होगा और विलिंगनेस भी करना होगा। और इसका जो डेट है दो सितंबर 2023 है और इसका अंतिम तिथि कब है तो सात सितंबर 2023 है। इसके बाद जो आप लोग का काउंसलिंग हो जाएगा तो इसका रिजल्ट आ जाएगा तेरह सितंबर को। इसके बाद से जो आप लोग के कॉलेज में एडमिशन है वो फाइनली कब से कब तक होगा तो यहाँ पर बताया गया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड एडमिशन चौदह और पंद्रह यानी दो दिनों के बीच आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना होगा। आखिर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लग, लगेंगे उस डॉक्यूमेंट का लिस्ट हम जो व्हाट्सअप ग्रुप है वहाँ पर शेयर कर देंगे। व्हाट्सअप में ज्वाइन होने के लिए आप सभी को फिर से बोलते हैं इंस्टाग्राम पे मैसेज करना होगा। लड़की लोग के लिए अलग ग्रुप है और लड़का लोग के लिए अ, मतलब अलग ग्रुप है। दोनों के लिए एक ही ग्रुप था, लेकिन क्या था लड़की लोग के पास लड़का लोग बहुत ज़्यादा मैसेज कर रहे थे, परेशान कर रहे थे, इसीलिए हमको अलग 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 ग्रुप को क्रिएट करना पड़ा। इसके बाद आप सभी को भी बता दें कि ये जो होगा जैसे आप लोग चॉइस फिलिंग किए थे सेम टू सेम वैसा ही करना होगा। और यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि जो भी लोग फर्स्ट राउंड में अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए थे या कुछ न-, मतलब नहीं, अ, उनका काउंसलिंग नहीं हो पाया था तो आपको घबराने की बात नहीं है, आप लोग भी इस काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। और जो मॉपअप काउंसलिंग का लिंक है हम उसको भी जो व्हाट्सअप ग्रुप है वहीं पे शेयर कर देंगे और वहीं पे आप सभी को वीडियो को प्रोवाइड करा देंगे, जहां से आप लोग देख लेंगे कि आखिर मॉपअप काउंसलिंग कैसे होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। और कोई भी डाउट होगा तो आप लोग वहाँ पे अपना क्वेश्चन करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.